नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं विकास कुमार। भारत और पाकिस्तान के डीजीएमओ के बीच LoC के मौजूदा हालात पर बातचीत हुई है। ये बात हॉटलाइन पर हुई। इसमें दोनों देशों के बीच बॉर्डर पर शांति बनाए रखने के लिए सहमति बनी है। इसके साथ ही सभी समझौतों का सख्ती से पालन किए जाने को लेकर भी हामी भरी गई। इसके अलावा आधी रात से सीमा पर सीज फायर उल्लंघन न करने पर भी दोनों देशों के बीच सहमति हुई है। ये 24-25 फरवरी के मध्य रात्रि से प्रभावी हो गया है। एक संयुक्त बयान में भारत और पाकिस्तान ने कहा कि दोनों देश आपसी समझौते, अनुबंधों और संघर्ष विराम का सख्ती से पालन करने के लिए राजी हैं। दोनों पक्षों ने नियंत्रण रेखा और अन्य सभी क्षेत्रों में स्वतंत्र, स्पष्ट और सौहार्दपूर्ण वातावरण में स्थिति की समीक्षा की। इसके अलावा दोनों तरफ के डीजीएमओ ने इस बात को दोहराया कि किसी भी अप्रत्याशित स्थिति या गलतफहमी को हल करने के लिए हॉटलाइन पर बात और बॉर्डर फ्लैग मीटिंग के मौजूदा तंत्र का उपयोग किया जाएगा। बता दें कि श्रीलंका दौरे पर पहुंचे पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने भारत से शांति का राग छेड़ा था। इमरान ने कहा कि कश्मीर का मुद्दा ही भारत के साथ विवाद का एकमात्र मुद्दा है, जिसे बातचीत से दोनों देश सुलझा लेंगे। इमरान ने कहा कि हम दो कदम चलने को तैयार हैं और भारत भी इस दिशा में आगे बढ़े। खान ने कहा कि उन्होंने 2018 में प्रधानमंत्री निर्वाचित होने पर भारत को शांति वार्ता आयोजित करने का प्रस्ताव दिया था, लेकिन कुछ नहीं हुआ। गौरतलब है कि इस महीने की शुरुआत में भारत ने भी कहा था कि वो आतंक, हिंसा और अस्थिरता मुक्त माहौल में पाकिस्तान के साथ रिश्ते सामान्य बनाना चाहता है। बता दें कि हाल ही में भारत और चीन ने LoC पर पैंगोंग लेक के फिंगर एरिया में शांति के लिए समझौता किया था। उसके बाद भारत और चीन की सेनाएं पिछले साल की स्थिति में लौट गई थी। इसके बाद LoC के दूसरे इलाके में भी सेना के डिसएंगेजमेंट को लेकर बातचीत जारी है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।